हेई एवरिवन वेलकम टू इंडियन स्टार हर्स गेमिंग चैनल तो गाइस काफी लोगों के डाउट्स थे और काफी लोगों के कॉमेंट्स थे ठीक है और मैंने खुद को थे एक्स्पीरियंस नहीं किया है बट मेरे दोस्तों ने एक्स्पीरियंस किया है मतलब या तो क्रैस हो जा रही है या फिर वहीं पर अटक जा रही है ठीक है गेम आगे बढ़ नीडा है उनके सामने कुछ भी आप्सन नहीं आ रहा है वो हार मान चुके ठीक है आप लोगों को ऐसी प्रॉब्लेम आ रही है जैसा कि कुछ लोगों ने मुझे कॉमेंट में बताया है तो चलो इस वीडियो में उसे भी फिक्स करने की कोसिस करूँगा हाला कि मेरे गेम में ऐसा कुछ भी नहीं आया था अब यह नहीं पता कि आपके में क्यों आया और मेरे में नहीं आया बट मैं फिर भी आपकी कोसिस करूँगा क्योंकि मैंने अपने फ्रेंड का सॉल्ब किया यह इशू ठीक है यह इशू उसके लैप्टॉप में आ रहा था मतलब उसने लैप्टॉप में इंस्टॉल कर रखा था वाज्डॉग टू जैसे कि हमने किया यह इस ने भी किया और इन्स्टॉल करकर जब फिर वहाँ पर उनका गेम जो है लोडिंग स्कीन पर क्रैस कर जाए था मतलब आरह था लोडिंग चलने वाली था जैसे वाजडॉग 2 आह वास उसके बात क्रैस कर जा ठीक है तो चलो इस वीडियो में मैं fix करता हूँ उसमें हो गया है सायद आप में भी हो जाया तो आप को सिस्करो ठीक है जो steps में बताने वाला हो उन steps को देखो और वीडियो को लाश्ट तक देखना तभी आपको सही से समझ में आएगी वीडियो को लाइक कर दो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी subscribe कर लो क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो अपने चैनल पर डालता रहता हूं GTA 5 से रिलेटेर और कई भी नई गेम जितने भी आगे आने वाले उन सब से रिलेटेर और नए गेम जो भी रिलीज होते फ्री में या फिर जैसे भी discount आता है उन सब की details आपको इस चैनल पर मिल जाएगी ठीक है तो चलो वीडियो को start करते है तो guys सबसे पहले जो आपको काम करना है तो चलो watchdog 2 की सबसे पहले आपको अपनी डिरेक्टरी में चले जाना है जहां पर भी आपने watchdog 2 को install कर रखा है तो मैं यहां पर एक आपको exe file दिखेगा जो कि application file है वो होगा easy anti-cheat setup के नाम से ठीक है इस setup के नाम से यह file आपको दिखेगी ठीक है तो आपको क्या करना है इसको run as administrator करना है ok yes कर लेना यहां पर है और यहां पर देख सकते हैं कुछ ऐसा option आते हैं आपके पास तो यहां पर search bar type का, और selection type का, इसको just click करना है और यहां पर आपको watchdog 2 को open करना है ठीक है यहां लेख्ke चूर जोग 2 ठीक है तो इसका select करना है guys और यहां से a kein install that button रहा है一下 आपको वापस से वापस से वापस वाज्टोग 2 के डार्क्रिटी में जाकर वहाँ से बीन फोल्डर में जाकर वाँ से वाज्ड डार्क्रिट्टिर यहां पर आपर आप देख सोगता है मैंने shortcourt कैसे create करते हैं आपको जो आना है वह मैं बता तो आपको property जो दिख़री है यह property पर आनिये जैसे आप property पर आऊगे तो यहां पर आपको е target file दिखता है ठीक है .exe वाली file है तो main kill यहाँ पर ठीक है बात को ध्यान सा सुनना तो आपको जो guys करना है यहाँ पर पहले एक बर click करना है आपको जो यह double inverted comma दिख रहा है ठीक है इसके last end पर जाना है और यहाँ पर एक बर इस paste को press करना है प्रेस करने के बाद आपको जो यहाँ पर paste करना है वो एक line paste करना है छोटी सी मैं बता दो कौन सी है तो line guys यह ठीक है dash यह बीच में देख सकते हो यहाँ पर dash EAC under dash launcher आप इस वाली चुछ को copy करना है ठीक है मैं नीचे description में भी देदूगा इसका जो link है इसका लिंक देदूगा मैं notepad का और वहाँ से जाकर आप इसको copy कर सकते है फिर आप देख लो यहाँ से type कर सकते हो तो type कर लो easy है तो यहाँ पर आपको क्या करना है guys यहाँ पर just इसको paste कर देना है तो आप यहाँ देखना है यह देखो यह कर लेना guys ठीक है और compatibility में जाना है मैंने फिर से बताया है run this program in compatible mode करके windows 7 आने देना है run this program as administrator यह करके आपको यहाँ से apply करके ok कर देना है game जो है जो loading screen आपकी जो वहाँ पर जाके crash कर जाड़ी game या फिर loading screen infinite loading screen हो जा रही है ठीक है कुछ आगे ना बढ़ रहा ना कुछ अंदर हो रहा है हाँ एक बात और बताना चाहूंगा कि जो आपको internet connection है यह settings करने के दौरान internet connection को off कर लेना ठीक है एक बार आप internet connection off करके game को run कर आके देखना ठीक है यहाँ से administrator करा कर देखना उसके बाद फिर अगले बार से आप connection को वहाँ पर connect कर सकते हो ठीक है तो guys मुझे आसा है कि आप में यह game चल ली होगी और finally आपको यह video अच्छी लगी होगी तो video को like कर देना और चैनल को भी subscribe कर लो फिर मिलता है next video में और हाँ इस video में भी आप comment section में जाके comment कर दो मैं वहाँ पर आपके doubts होगे वह अगर common होगे बहुत लोगों के doubt होगे तो मैं जरूर से उस पर एक video बना दूँगा नहीं तो मैं comment section में आपकी reply करके आपका solution बता दूँगा ठीक है तो फिर मिलते हैं कोई next video में तब तक के लिए झाल